अक्सर लड़कियां मायके से बिछड़ने के बाद अपनी माँ को, अपने परिवार को याद करती हैं। इसीलिए कई बार उन्हें फ़ोन करती हैं, उनसे बातें करती हैं, जिससे वो उनके साथ जुड़ी रहे। ये तो बिल्कुल नॉर्मल है, पर सहानी परिवार की बहू नेहा को तो कुछ अलग ही बीमारी थी। हर बात अपनी माँ को बताने की, जिसकी शुरुआत उसकी शादी के कुछ महीनों बाद से ही दिखनी शुरू हो गई थी। सुबह के नौ बजे हैं, नेहा उठी है और ब्रश कर रही है। हाँ माँ, तुम्हें पता है कल रात ना मैं दो बार पानी पीने उठी थी और एक बार मुझे बाथरूम जाना पड़ा। मेरी तो नींद भी पूरी नहीं हुई थी माँ, मैं ब्रश कर रही हूँ, फिर रसोई में जाकर खाना बनाऊंगी। तुमने क्या बनाया नाश्ते में?
अरे पहले ब्रश तो कर लो, फिर बात कर लेना। सुबह सुबह शुरू हो जाती हो। ये भी बता दो कि रात में नींद में कितनी करवट बदली थी तुमने?
<laughs> अरे हाँ, ये बताना तो रह गया।
क्या पागल हो तुम पूरी, हटो, मुझे नहाने जाना है।
हाँ माँ, अभी ना ये नहाने जा रहे हैं, उसके बाद मैं जाऊंगी। मैं आज ना पीले रंग के कपड़े पहन रही हूँ। नेहा हर छोटी सी छोटी बात अपनी माँ को बताती कि उसने क्या किया, उसके साथ किसने क्या बात की, और उसकी ये आदत दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी।
नेहा, नेहा चल बहू, हमें बाजार जाने के लिए देर हो रही है।
आ गई, आ गई माँ जी, वो ना माँ से बात कर रही थी, आज नई ड्रेस पहनी है ना, तो बस वही बता रही थी माँ को।
हे भगवान, ये ड्रेस तो तूने कई बार पहनी है, फिर?
अच्छा, मुझे याद नहीं रहा शायद। एक मिनट, माँ को बता देती हूँ।
अरे पागल लड़की, अब चल ना, राशन की दुकान पर बहुत लंबी लाइन होती है, हम जल्दी नहीं पहुंचे तो सारा राशन खत्म हो जाएगा।
ठीक है, माँ को मैं बाद में बता दूंगी। विमला और नेहा राशन की दुकान पर पहुंचते हैं, जहां लंबी लाइन थी। विमला नेहा से कहती है कि वो लाइन में खड़ी रहे, तब तक बाजार से सब्जी लेकर आ जाएगी। ठीक है माँ जी, आप जाइए, मैं यहाँ लाइन में खड़ी हो जाती हूँ।
देखना लाइन में ही रहना, कहीं बाकी लोग ना आ जाए लाइन के अंदर।
नहीं नहीं, मैं सब संभाल लूंगी माँ जी, आप जाइए ना। विमला सब्जी लेने चली जाती है और नेहा लाइन में खड़ी रहती है। अभी तो बहुत लंबी लाइन है, एक काम करती हूँ, माँ को फ़ोन कर लेती हूँ। नेहा अपनी माँ को फ़ोन लगाती है और बातों में इतनी मगन हो जाती है कि टहलने लग जाती है और उसे ध्यान ही नहीं रहता कि बाकी सब लोग लाइन के आगे जा चुके होते हैं। जब विमला सब्जी लेकर लौटती है तब,
अरे सत्यानाश हो जिसने ये फोन बनाया, सामने देख तो सही, सब लोग राशन की लाइन में आगे चले गए और तू यहाँ मौसम विभाग की तरह बस खबरें देने में लगी हुई है।
सॉरी माँ जी, मुझे ध्यान ही नहीं रहा, आगे से ऐसा नहीं होगा, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। उस दिन नेहा की गलती की वजह से उन्हें राशन नहीं मिल पाया। विमला को गुस्सा तो बहुत आ रहा था, पर वो अब करती भी क्या। उसने सोचा कि शायद नेहा समझ जाएगी, पर ये सिलसिला यहाँ रुकने वाला नहीं था। शाम को विमला के घर कुछ मेहमान आते हैं।
अरे आपने तो बहुत खिला दिया विमला बहन।
अरे हम भी जब आपके घर आते हैं तो आप भी बिना खाए हमें कहाँ छोड़ती हैं। वैसे आपका मकान काफी सुंदर है, ऊपर भी है क्या कमरे? हाँ हाँ है ना, आइए आइए, मैं आपको मकान दिखा देती हूँ, आपको बहुत पसंद आएगा। बहुत प्यार से बनवाया था मेरी सास ने। आइए।
ऊपर नेहा का रूम था जहां वो अपनी माँ से <laughs> बातें कर रही थी। पता है माँ, दोनों ने पांच पकोड़े, दो कचौरी और चार चार बादाम खाए, ऊपर से चाय भी। एक साथ इतना भला कोई खा सकता है क्या? और दोनों की सूरत तो देखो, किसी काली भैंस से कम नहीं है। और दोनों के कपड़े वो तो जैसे धोबी घाट से उठा के पहने हो। <laughs> और ना पीछे विमला और दोनों औरतें खड़ी होती हैं।
<coughs> बहू <laughs> बड़ी मजाक क्या है, क्या तू भी नेहा बहू।
हाँ बड़ी मजाकिया है आपकी बहू, इसीलिए तो हमारे हर पकौड़े का हिसाब रखा है इसने।
हाँ, हमें भी अगली बार से आपके हर निवाले का हिसाब रखना पड़ेगा विमला बहन। हम भी तो थोड़ा मजाक कर ही सकते हैं, क्यों? अब आइए मैं आपको घर दिखा देती हूँ बाकी का।
अरे अभी इसके बाद और क्या ही देखना, चलते हैं हम।
हाँ तू बहू ना बहुत चालू रखना। हम उसके बाद दो किशमिश भी लिए थे, वो भी बताना रह गया हो तो बता देना।
दोनों वहां से नाराज होकर चली जाती हैं और विमला का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है।
नेहा, आसपास देखकर बात नहीं कर सकती? और क्या जरूरत है अपनी माँ को यह सब बताने की? तुझे कितनी बार कहा है हर छोटी छोटी बात अपनी माँ को मत बताया कर। तेरे दिमाग में घुसती क्यों नहीं ये बात? मेरी पूरी इज्जत मिट्टी में मिला दी। अब मैं किसी के घर खा भी नहीं पाऊंगी, इतनी बेइज्जती करवा दी तूने।
सॉरी माँ जी, मेरा ध्यान ही नहीं था कि वो भैंस मतलब वो दोनों पीछे खड़ी हैं।
हे भगवान, ये अंग्रेज चले गए और सॉरी पीछे छोड़ गए। क्या करूं मैं तुम्हारा बहू।
विमला उस वक्त तो नेहा को छोड़ देती है, पर सुबह होते ही उसने नेहा की माँ को फोन लगाया।
हेलो समधन जी, मैं नेहा की सास बोल रही हूँ। कैसी हैं आप? मैंने सोचा नेहा रोज आपसे बात करती है, सब कुछ बताती है, तो मैं भी आपसे बात कर लूं, मेरा भी वक्त कट जाएगा। तो चलिए आज मैं बताती हूँ क्या क्या किया आपकी बेटी ने। वो ना सुबह दस मिनट देर से उठी, फिर उसने ब्रश किया, फिर नहाया, पर उसने ना कपड़े आज अच्छे नहीं पहने, मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं आया। और आज उसने सब्जी भी आलू की बनाई थी, उसमें उसने जीरा नहीं डाला था, इसलिए थोड़ा मज़ा स्वाद थोड़ा कम था, पर ठीक है कोई ना।
फिर उसने अलमारी में से चार कपड़े निकाले और दो गिरा दिए।
विमला अब हर रोज नेहा की माँ को फ़ोन करने लगी और हर छोटी छोटी बात बताने लगी। वो एक घंटे में उन्हें फ़ोन करती, नेहा क्या कर रही है वो बताने लग जाती। एक तरफ नेहा थी जो अपनी माँ को फ़ोन करके सब बताती और अब वही सब कुछ उसकी सास भी कर रही थी। पर एक सुबह नेहा को उसकी माँ का फ़ोन आता है।
देखो, आज ना मैं तुम दोनों सास बहू के हाथ जोड़ती हूँ, आज के बाद मुझे फ़ोन मत करना। तुम दोनों को लड़ना है लड़ो, बात करनी है करो, एक दूसरे को कत्ल कर देना है तो कर दो, पर मुझे फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं है। कभी तुम फ़ोन करती हो, कभी तुम्हारी सास। अरे परेशान कर दिया है मुझे, कोई ज़रूरत नहीं है मुझे फ़ोन करने की। जो बताना है अपनी सास को बताना, समझी?
और फ़ोन काट देती है।
हेलो माँ, माँ, इसे क्या हो गया? ठीक है, मैं भी फ़ोन नहीं करूँगी अब।
दरवाजे के पीछे खड़ी विमला मन ही मन मुस्काती है।
हाय विमला, क्या दिमाग पाया है तूने, ऐसे ही थोड़ी सास बनी है तू, शाबाश।
माँ जी, आप फ्री हैं?
हाँ, क्या हुआ बहू?
आज पता है क्या हुआ माँ जी, मैं सुबह उठी ना तो फिर ना,
हे भगवान,
बड़ी देवदासी बन रही है ये पिंकी की बच्ची, चूल्हा जलाकर। सब समझती हूँ मैं रसोई में क्या चाल चल रही है। इतना धुआं कर देगी रसोई में कि मैं बीमार पड़ जाऊं और हार कर मुझे रसोई छोड़नी पड़ जाए। पर ऐसा नहीं होगा, इससे तो मैं अभी बताती हूँ। तभी दीपा एक बाल्टी पानी लाकर चूल्हे के पास बैठी अपनी देवरानी और चूल्हे पर डाल देती है। ये कहानी शुरू होती है उदयपुर नाम की एक शहर से, जहां उमा अपने पति, दो बेटे और बहुओं के साथ रहती है। हर रोज की तरह एक सुबह उमा अपनी सहेली रिम्या के साथ चाय का मजा ले रही थी।
तेरा तो सही है उमा, दो दो बहुएं हैं, सारा काम तो यही दोनों कर देती होंगी, कोई दिक्कत ही नहीं। तुझे तो बस आराम ही आराम है। मेरा रौनक तो अब तक पढ़ ही रहा है, न जाने कब उसकी पढ़ाई खत्म होगी और मेरे घर पर बहू आएगी और फिर मैं भी तेरी तरह आराम कर पाऊंगी।
दूर के ढोल सुहाने ही लगते हैं रीमा, एक बार बहू तो ला, सारे होश ठिकाने लग जाएंगे। मम्मी, मैं ऑफिस के लिए निकलता हूँ, और हाँ, वो सिलेंडर ज़्यादा बर्बाद ना हो, तुम ध्यान रखना। दीपा से तो कुछ कहना ही पाप है, तुम ही थोड़ा ध्यान देना। इस बार से सिलेंडर दो सौ रुपया महंगा हो गया है, तो जितना बचा सके उतना अच्छा है।
ये कहकर प्रेम अपने ऑफिस के लिए निकल जाता है। तभी रसोई से जोर जोर से पिंकी और दीपा के चिल्लाने की आवाज आने लगती है। दिन भर तो तेरे यहाँ चाय ही उफनती रहती है और कहती है मैंने गैस खत्म किया।
मेरा मुंह मत खुलवाइए भाभी, आए दिन आपके मायके से कोई ना कोई यहाँ आते रहता है। सिलेंडर नहीं लगता क्या उनका खाना बनाने में?
रसोई से आ रही झगड़े की आवाज़ सुनकर रीमा और उमा भागती हुई रसोई में जाती है। उमा की दोनों बहुओं को इस तरह झगड़ता देख रीमा घबरा जाती है और उमा के चेहरे पर एक सेकंड भी ना आता देखकर उससे पूछती है,
अरे उमा जा रो कि नहीं, इनके सर पर तो खून सवार है, कहीं ये लड़ाई हाथापाई में ना बदल जाए।
अभी तू ही तो कह रही थी मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, चख लिया स्वाद। <laughs> वैसे ये हमारे घर पर रोज ही होता है, कोई नई बात नहीं है। दीपा और पिंकी, बहुत हो गया, अब मुंह बंद भी कर लो, जरा शर्म करो। ये जानते हुए कि घर पर रीमा आंटी आई हुई है, तुम दोनों ही लड़े जा रही हो, लड़े जा रही हो।
अब रीमा आंटी से क्या छिपाना मम्मी जी, क्या बताऊं आंटी, करम ही फूट गए मेरे तो। अब सिलेंडर खत्म हो गया तो क्या मैंने कर दिया? मैं गैस खा जाती हूँ क्या?
हाँ हाँ खा ही जाती होगी, मुझे क्या पता।
क्या? कैसे? अरे पिछले हफ्ते ही तो नया सिलेंडर लगवाया था बहू, ऊपर से सिलेंडर भी महंगा हो गया है। तुम दोनों सिलेंडर में खाना बनाती हो या हमें बनाती हो?
वही ना मम्मी जी, ये भाभी के रिश्तेदारों के आवागमन के कारण सिलेंडर खत्म हुआ है।
नहीं नहीं मम्मी जी, ये पिंकी के कारण सिलेंडर खत्म हुआ है। तभी वहां प्रमोद आता है। प्रमोद के वहां आते ही दोनों बहुएं चुप हो जाती है।
और जोर से लड़ो, चुप क्यों हो गई तुम दोनों? बहुत अच्छे। दिन में मुश्किल से दो मिनट भी इस घर में कोई आंख नहीं बंद कर सकता। भंडार घर में एक एक्स्ट्रा सिलेंडर है, उसे निकाल लो। अब अगर वो सिलेंडर खत्म हुआ तो चूल्हे पर बनाना खाना।
एक नया सिलेंडर रसोई के दो बर्नर वाले स्टव में लग जाता है।
अब अगर चू की भी आवाज आई ना बहू, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
सुन लिया भाभी, ज्यादा चूचा मत कीजिएगा, पहले मैं पास्ता बना लूं।
पहले मैं पोहे बनाऊंगी।
अरे दोनों एक एक बर्नर पर काम कर लो।
पर ऐसे कैसे पता चलेगा मम्मी जी कि गैस ज्यादा यूज कौन कर रहा है? दो सफेद कागज हम दीवार पर चिपका देते हैं और जब जो सिलेंडर यूज करेगा वो अपने पेज पर लिख देगा कि कितनी देर गैस यूज हुई है। ऐसे महीने के अंत में सब पता चल जाएगा कि किसने ज्यादा सिलेंडर खर्च किया।
ये आइडिया तो ठीक लगता है।
इतनी लड़ाई के बाद दोनों बहुएं नाश्ता बनाना ही भूल जाती है और अपने अपने मन का खाना बनाकर खा लेती है।
अरे आज नाश्ता नहीं मिलेगा क्या?
अपनी सास की आवाज सुनकर दोनों बहुएं वापस से रसोई की ओर भागती हैं। मैं पराठे बना देती हूँ, इतनी जल्दी बनाऊंगी नाश्ता कि मेरे पेज पर कम टाइम ही दिखेगा। हाँ, आज तो उपमा ही बनेगा क्योंकि वो और जल्दी बनता है। जीतूंगी तो मैं ही। दोनों बहुएं अपनी अपनी जिद में एक एक बर्नर पर नाश्ता बनाकर ले आती है।
हाय राम, ऐसे तो तुम दोनों सिलेंडर ही खत्म कर दोगी। एक टाइम पर कोई एक ही खाना बनेगा, समझे तुम दोनों?
उपमा भी खा लेते, पराठे दोपहर में खा लेंगे। दोबारा कुछ मत बनाना बहू।
इसी तरह से कुछ दिन गुजरते हैं। भाभी ने तो मुझसे काफ़ी कम टाइम ही सिलेंडर यूज़ किया है। एक काम करती हूँ, इनके पेज पर लिखी टाइमिंग बढ़ा देती हूँ, तब आएगा मज़ा। कुछ देर बाद दीपा रसोई में आती है और पेज पर अपने सिलेंडर यूज़ करने के टाइम को चेक करती है। ये टाइम कैसे बढ़ गया? अभी तो मैं देख कर गई थी। दीपा पिंकी की ओर देखती है और पिंकी नज़र छिपाने लगती है।
आप मुझे क्यों देख रही हैं भाभी?
रुक तू। दीपा गुस्से में पिंकी के सिलेंडर यूज़ करने की लिस्ट को ही फाड़ देती है और दोनों में फिर से शुरू हो जाती है घमासान लड़ाई और उनकी आवाज़ सुनकर उमा रसोई में दौड़ी दौड़ी आई।
अरे अब क्या हो गया तुम दोनों को?
मम्मी जी, अब ये पिंकी चीटिंग करने लगेगी तो मैं तो बोलूँगी ही ना।
पर मैं चीटिंग क्यों करूँगी माँ जी? मैं तो आज से चूल्हा जलाने वाली हूँ ताकि बचत हो।
पिंकी बेचारी ये कहकर फंस जाती है और उसे चूल्हा जलाना ही पड़ता है। वो रसोई में चूल्हा जलाने लगती है, जिसके कारण पूरे रसोई में धुआँ धुआँ हो जाता है। बड़ी देवदासी बन रही है ये पिंकी की बच्ची, चूल्हा जलाकर। सब समझती हूँ मैं इसकी चाल को। रसोई में इतना धुआँ कर देगी कि मैं बीमार हो जाऊँ और हार कर मुझे रसोई छोड़नी पड़ जाए। पर ऐसा नहीं होगा, इसे तो मैं अभी बताती हूँ। दीपा एक बाल्टी पानी भरकर लाती है और आधी बाल्टी पानी चूल्हे में डाल देती है और आधी पिंकी के मुंह पर दे मारती है और चूल्हा बुझ जाता है। बात इतनी बढ़ जाती है कि अब इस मसले को हल करने के लिए रात को सभी एक साथ बैठते हैं।
ये सब क्या है दीपा? तुम तो घर की बड़ी बहू हो। अभी करण भी घर पर नहीं है, वो क्या सोचेगा कि उसकी गैर मौजूदगी में उसकी बीवी पर तुम अत्याचार कर रही हो? खैर, तुम दोनों नहीं सुधरने वाली। आज से रसोई में मैं और पिताजी रहेंगे। हम दोनों बाहर का काम भी कर लेंगे और खाना भी बना लेंगे।
नहीं नहीं जेठ जी, मुझे माफ़ कीजिए, मैंने भी लिस्ट में छेड़खानी कर दी थी ताकि ये साबित हो कि सिलेंडर का खर्च भाभी के कारण होता है।
और मैंने भी कुछ ज़्यादा ही रिएक्ट कर दिया। I am sorry Pinky.
Sorry भाभी।
लगता है अब तुम दोनों को अपनी अपनी गलतियों का एहसास हो गया है। आशा करती हूँ कि कल से रसोई में शांति बनी रहेगी। चलो अब खाना खाओ।
खाना खाते खाते भाभी, सारा कलेश तो सिलेंडर का ही है, तो क्यों ना हम इंडक्शन ले आए। सभी सर पीट लेते हैं।